महाराज, समाज की ऐसी स्थिति कि एक कन्या को बेचता है, दूसरा खरीदता है, दूसरा खरीदता है, एक बेचता है। ऐसी निकृष्टता इस समाज में फैल चुकी है। अब जिस कन्या को आपने दहेज लेकर के अपने घर में बुलाया, क्या आपने कभी सोचा, आपने कभी सोचा, विचार किया कि हमारे धर्मशास्त्र क्या कहते हैं? हमारे शास्त्रों में आया है कि जिस कन्या को आपने दहेज लेकर के अपने घर में लाया है, उनके माता पिता से दहेज लिया है, पैसे लिए हैं, वो कन्या आपके घर में, आपके धर्म कार्य में, आपके पितरों के कार्य में आपके साथ बैठने की अधिकारी नहीं है, क्योंकि वो आपकी पत्नी, आपकी बहू नहीं, आपकी दासी के समान है। आपने धन लिया उसके माता पिता से। इसीलिए दहेज प्रथा पर रोक लगाने को कहा जाता है, क्योंकि सारी बात हमारे पुराणों में, शास्त्रों में ही बताई गई है महाराज। तो क्या ऐसा गृहस्थ जीवन चल पाएगा जिसमें एक ने बेचा और दूसरा उसे लेकर के अपने घर में आ गया, धन नहीं मिला तो उससे मारपीट करने लगे। अब खरीदी हुई वस्तु कितने दिन चल सकती है, कितने दिन चलेगी? आपने उस कन्या को धन लेकर के लिया, वो कितने दिन चलेगी? नहीं चलेगी। इसीलिए कहा ना, एक जगह बड़ी अच्छी लाइन पढ़ी थी कि उसकी सासू माँ ने कहा उस लड़की से कि क्या तू अपने संस्कार भूल गई और ससुराल में आकर के ऐसा कार्य करती। तो उस लड़की ने भी बड़ा अच्छा जवाब दिया कि जब आपने मेरे माता पिता को लिस्ट पकड़ाई थी तो उसमें संस्कार नाम की कोई वस्तु कहीं पर लिखी ही नहीं थी, फिर संस्कार की उम्मीद क्या करना। तो महाराज, जब धन लेकर के खरीदोगे उसे तो वो उसी प्रकार का असर दिखाएगी। इसीलिए पहले के समय में दहेज प्रथा का नियम नहीं था, दहेज नहीं लिया जाता था।